हे there everyone, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल THEDRXFAMLY पे। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं electron microscopy के बारे में, या कह लीजिए electron microscope के बारे में, जो कि फार्मास्यूटिकल माइक्रोबायोलॉजी के अंतर्गत यूनिट फर्स्ट में आने वाला एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। चलिए जल्दी से वीडियो को ख़त्म करते हैं। एग्जाम में आपसे कहीं भी कोई भी पूछता है electron microscope के बारे में तो ऊपर के पांच पॉइंट पहले लिखने हैं, उसके बाद में आपको ये फिगर बना देना है अपने एग्जाम कॉपी पे। ओ my god, it's really hard to make this figure. ये बात तो सही है कि ये फिगर आप नहीं बना पाएंगे। ध्यान से समझना फिगर को बनाना कैसे है। ये जो नीचे का स्केल दिया गया है 0.1 एन एम से लेके 1 एम तक, इस स्केल को बना देना। नीचे जो लिखा है उसको बना देना। ऊपर जो डायग्राम आप देख रहे हो उसके केवल नाम लिखना। For example atom, lipid, protein, flu virus etcetera, ये सब केवल के केवल नाम लिख देना। इससे क्या होता है, आपके नंबर बहुत ज़्यादा अच्छा उठता है। पहला पॉइंट क्या कह रहा है, इसको ध्यान समझिएगा। Electron microscope, मतलब आपने वहाँ पे एक हेडिंग डाला कि electron microscope के बारे में अब हम लिखने वाले हैं। दूसरा point, electron microscope gives high resolution image, मतलब ये जो electron microscope होता है ये बहुत ही ज़्यादा रेजोल्यूशन के इमेज देता है। सर ज़्यादा रेजोल्यूशन का इमेज से क्या मतलब है, ध्यान से समझना। पहले के ज़माने में जब हम लोग नोकिया चलाते थे, 2 मेगापिक्सल कैमरा मिलता था, जब हम उसको जूम करते थे तो हमारा फोटो जो है वो फट जाता था, ठीक है। अब जब हम 16 या 48 मेगापिक्सल का कैमरा चलाते हैं, उसके बाद फोटो को जूम करते रहते हैं, मतलब एक व्यक्ति के आंख में घुस जाते हैं, तब पर भी वो फोटो फटता नहीं है, क्योंकि वो फोटो हाई रेजोल्यूशन का होता है। मतलब बहुत ज़्यादा जूम भी करेंगे तो भी वो फोटो फटेगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे यही बता रहा है कि electron microscope के द्वारा जो भी इमेज मिलता है वो बहुत ज़्यादा हाई रेजोल्यूशन का होता है, कि मतलब आप एटम तक देख लेते हैं कि किस एटम से कोई सामान बना है, उस एटम का स्ट्रक्चर कैसा है। चलिए तीसरे पॉइंट में आप लिखेंगे कि ये जो electron microscope होता है इसमें एक्सेलरेटेड इलेक्ट्रॉन का इस्तेमाल किया जाता है, और यही एक्सेलरेटेड इलेक्ट्रॉन जो होते हैं सैंपल को रोशन करने के काम में आते हैं या सैंपल को देखने के काम में आते हैं। तो ये वही बताया मैंने, electron microscope uses a beam of accelerated electron. Accelerated electron मतलब इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करके हम इनको एक्सेलरेट करवा देते हैं इलेक्ट्रॉन को, और ये आगे चल के सोर्स ऑफ इल्यूमिनेशन, मतलब ये किसी भी सैंपल को रोशन करने का काम करते हैं या किसी भी सैंपल को देखने में हमारी मदद कराते हैं। Biomedical research work, biomedical research work में it is use to get detail regarding the structure of organelles. Organelles क्या होते हैं सर? सेल्स के अंदर जो छोटे छोटे सामग्री प्रेजेंट हैं उनको हम ऑर्गेनेल्स बोल देते हैं। फिलहाल इतना बस समझ के रखो, ठीक है। तो बायोमेडिकल रिसर्च में अगर सेल्स के अंदर, कोशिका के अंदर कौन कौन सी चीज़ें हैं उनको देखने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, कोशिका को देखने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, और ऊतक, टिश्यू, ऊतक को देखने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, और कई ऐसी चीज़ें हैं जिनको देखने के लिए हम electron microscope का इस्तेमाल करते हैं। तो चौ-, चौथे पॉइंट में यही बताया है। पांचवें पॉइंट में क्या बता रहा है, नोट। नोट को हमेशा ब्लैक पेन से लिखना।
Note in such microscope the electron beams are focused by electromagnets. मतलब इस तरह के माइक्रोस्कोप में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको एक जगह केंद्रित करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट्स, ठीक है। The sample that is to be observed is kept in the part of the electron beam. अब जिस सैंपल को आपको देखना है उसको उस रास्ते में रख दीजिए जिस रास्ते से होते हुए इलेक्ट्रॉन बीम जाने वाला है। Electron microscopes have resolving power of 0.1 N M. मतलब ये जो electron microscope होते हैं इनके पास इतनी ताकत होती है कि 0.1 एन एम तक के चीज़ को भी ये जूम कर देंगे, जिसको आप आसानी से देख सकते हैं। और 0.1 एन एम आप देख सकते हैं यहाँ एटम, और एटम से ही मिलके कोई एक चीज़ बन रहा है। तो किसी एक चीज़ का एटम कैसा है अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो इलेक्ट्रॉन बीम का इस्तेमाल कीजिए, electron microscope का इस्तेमाल कीजिए, आपको वो पता चल जाएगा। आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कैसा देखने को मिलेगा आपको अगर आप किसी चीज़ को देखते हैं electron microscope की मदद से तब। Types of electron microscope, यूँ तो देखा जाए electron microscope केवल दो टाइप के रखे जा रहे हैं, scanning electron microscope, transmission electron microscope, और आप दोनों का फिगर अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसको भी आप एग्जाम में याद से लिख दीजिएगा ये heading, types of electron microscope. Electron microscope that are used in biomedical science are listed below. मतलब जो electron microscope biomedical science field में इस्तेमाल किए जाते हैं वो दो तरह के हैं, scanning electron microscope और transmission electron microscope. इसको लिखने के बाद में आप तीसरा हेडिंग डालेंगे scanning electron microscope. याद रखिएगा, अगर आपसे केवल एग्जाम में ये पूछा जा रहा है कि electron microscope के बारे में बताओ तो आप दोनों में से किसी एक को चूज कर लीजिए, मगर अगर स्पेशली पूछा गया scanning electron microscope के बारे में बताओ तो आपको ये पॉइंट लिखना पड़ेगा, उसका ये डायग्राम बनाना पड़ेगा, एडवांटेज भी लिखना पड़ेगा। और जब transmission electron microscope के बारे में पूछा जाएगा तो आपको यहां से लिखना स्टार्ट करना होगा। मगर इन दोनों को लिखने से पहले ये जो बेसिक चीजें हैं ये आप सबसे पहले लिखेंगे। तो चलिए अब हम बात करते हैं scanning electron microscope की। पहला पॉइंट क्या कह रहा है, ध्यान से समझते चलिएगा। Scanning electron microscope SEM is a type of electron microscope. मतलब ये जो scanning electron microscope है ये electron microscope का ही एक टाइप है, ठीक है। That produce image of a sample, जो किसी एक सैंपल का छवि बनाता है, by scanning the surface with a focused beam of electron. मतलब किसी एक सैंपल का जो बाहरी सरफेस है उसको वो स्कैन करता है इलेक्ट्रॉन्स के मदद से और उसके बाद कहीं उसका छवि बनाता है, ठीक है। The electrons interact with the atom in the sample. मतलब जो हमारा सैंपल है जिस एटम से वो बना है उस एटम से जाके इलेक्ट्रॉन इंटरेक्ट करते हैं। और ऐसा करने की वजह से होता क्या है, प्रोड्यूसिंग वेरियस सिग्नल, ऐसा करने की वजह से कई तरह के सिग्नल्स निकलते हैं उस एटम में से, that contain information about the surface topography and the composition of sample. मतलब जो ये कई तरह के सिग्नल्स निकल रहे हैं ये जानकारी देते हैं किसी भी सैंपल के सरफेस के बारे में और उसके साथ ही साथ वो सैंपल किन चीज़ों से मिलके बना है इसके बारे में, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे नीचे फिगर देख सकते हैं, ये जो एक सैम-, ये जो एटम है वो रेड कलर का मैंने दिखा दिया है, उसमें से जो वेरियस सिग्नल निकल रहे हैं वो है एक्सरे, बैक स्कैटर्ड और सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन, और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है इनकमिंग इलेक्ट्रॉन बीम जो पड़ रहा है डायरेक्ट एटम पे, ठीक है। तो ये फिगर आप बना दीजिएगा, नोट करके रखिएगा बात को कि अभी को मैंने एक शब्द बोला है topography. Topography means the distribution of parts और फीचर्स ऑन द सरफेस और विद इन एन ऑर्गन और ऑर्गेनिज्म। मतलब कोई एक ऑर्गेनिज्म है या कोई एक ऑर्गन है, उसके सरफेस पे कैसे सेल्स प्रेजेंट हैं, कैसा उनका डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, मतलब सीधे सीधे लगाया गया है या तिरछे तिरछे उन सेल्स को लगाया गया है, इन सभी चीज़ों को हम कह रहे हैं टोपोग्राफी। तो एक बार जब आप scanning electron microscope के बारे में लिख देते हैं और ये नीचे different type of signal used by SEM and area from which they originate, इस तरह का डायग्राम बना के इस लाइन को लिख देते हैं, उसके बाद में आपको बनाना होगा ये सीमेटिक डायग्राम। मतलब ये सीमेटिक डायग्राम क्या है, रेखांकित चित्र, ठीक है। ये आपको एज इट इज़ अपने एग्जाम कॉपी पे बना देना है। उसके बाद आपको लिखना है advantage of using SEM. SEM का क्या एडवांटेज होता है। सबसे पहला बेटर रेजोल्यूशन, बहुत अच्छा रेजोल्यूशन देता है, कम वोल्टेज पे भी ये अच्छा काम करता है, हाई ब्राइटनेस सोर्स होता है इसका, मतलब बहुत ही ज़्यादा उजागर कर देता है किसी चीज़ को। फास्ट इमेजिंग, मतलब ज़्यादा समय नहीं लेता है किसी भी चीज़ को जूम करने में, देखने में। ईजी टू ऑपरेट, आसानी से आप इसको चला सकते हैं। या तो आप इस तरीके से एडवांटेज लिख दो और या तो आप ये पॉइंटेड में, ये जो आपका जो लाइंस में एडवांटेज है इसको भी आप लिख सकते हो। अक्सर करके होता क्या है कि ये जो हमारा लाइन है, लाइन वाइज जब हम एग्जाम्पल लिखते हैं तो इसमें क्या होता है, नंबर कभी-कभार थोड़े कम मिलते हैं। क्यों कम मिलते हैं? क्योंकि हम ब्लू पेन से पूरा उठा के लिख देते हैं। यहाँ पे अगर आप इस तरह का लाइन में लिख रहे हो तो ब्लैक पेन का इस्तेमाल किया करो मेन मेन हेडिंग पे। जैसे the SEM has a large depth of field, तो लार्ज डेप्थ ऑफ फील्ड जो है ये आप ब्लैक कलर से लिखना, ठीक है, मतलब इसकी गहराई जो होती है वो ज़्यादा होती है। Which allow a large amount of sample to be focused at one time. मतलब इससे क्या होता है, चूंकि गहराई ज़्यादा है तो वहाँ पे ढेर सारे सैंपल एक साथ रखे जा सकते हैं और आसानी से देखे जा सकते हैं। And produces an image that is good representation of the three dimensional sample. और इसके द्वारा जो भी आपको इमेज देखने को मिल रहा है वो थ्री डी होता है, थ्री डायमेंशनल, तीन तर, तीन जगह से आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो पॉइंट है थ्री डायमेंशनल सैंपल, इसको भी आप ब्लैक पेन से लिख दीजिएगा। दूसरा point, the combination of higher magnification, larger depth of field, greater resolution, compositional and crystallographic information makes the SEM one of the most heavily used instrument in academic National lab research area and industry. मतलब ये बताया कि चूंकि ये बहुत ही ज़्यादा मैग्निफिकेशन करता है, इसके अंदर जो एरिया ऑफ डेप्थ है वो ज़्यादा है, मतलब जिसकी वजह से ढेर सारे सैंपल एक साथ देखे जा सकते हैं। ग्रेट रेजोल्यूशन, काफ़ी अच्छा रेजोल्यूशन है इसका, कंपोजिशनल और क्रिस्टलोग्राफिक इंफॉर्मेशन देता है, मतलब कौन सी चीज़ों से मिलकर कोई एक सैंपल बना है, उसका ऊपर का सतह कैसा है, इन सब चीज़ों के बारे में चूंकि ये सेम हमको जानकारी देता है, अतः इस वजह से इसको बहुत ही तेज़ी से इस्तेमाल किया जाता है पढ़ाई जहाँ होता है वहाँ पे, नेशनल लेबोरेटरीज़ में और साथ ही साथ कई इंडस्ट्रीज़ में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं Transmission Electron Microscope की। Transmission Electron Microscope एक तरह का microscopy टेक्निक है जिसमें हम इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रॉन का, और उस इलेक्ट्रॉन को हम एक बहुत ही ज़्यादा पतले सैंपल में से होके गुजार देते हैं, और जब एक बार वो इलेक्ट्रॉन उस सैंपल से होते हुए गुजर जाएगा उसके बाद ही कहीं हमको एक इमेज देखने को मिलता है उस सैंपल का। यही पहला पॉइंट बताया है, Transmission Electron Microscope is a microscopy technique, एक तरह का microscopy टेक्निक है in which a beam of electron is transmitted through ultra thin specimen, जिसमें एक इलेक्ट्रॉन को पास कराया जाता है बहुत ही पतले से स्पेसिमेन से, interacting with the specimen as it passes through, और वो उसी स्पेसिमेन से इंटरेक्ट करता है इलेक्ट्रॉन जब वो उससे होते हुए गुजरता है। तो ये लिखने के बाद में आप ये बना देना टाइप्स ऑफ टेम, कितने तरह के टेम होते हैं, ये पांच तरीके के होते हैं, ये सारे के सारे यहाँ पे लिखे हैं, इनको मैं नहीं समझा रहा हूँ, ये केवल एक एडेड एडवांटेज है आपके कॉपी में नंबर बढ़वाने के लिए। उसके बाद में आपको ये सीमेटिक डायग्राम बना देना है एज it is, जो जैसा लिखा है वो वैसा आपको अपने एग्जाम कॉपी में लिख देना है, ठीक है। फिर आपको लिखना है application of TEM. TEM can be used for the study of, जो हमारा Transmission Electron Microscope है इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं इन चीज़ों की पढ़ाई करने के लिए। स्मॉल कॉलम ऑफ एटम, छोटे छोटे एटम्स के बारे में जानने के लिए। कैंसर रिसर्च में इसका इस्तेमाल किया जाता है। वायरोलॉजी, वायरस की पढ़ाई में इसका इस्तेमाल किया जाता है। किसी एक केमिकल को आइडेंटिफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। क्रिस्टल ओरिएंटेशन, मतलब क्रिस्टल्स के बारे में या किसी एक सरफेस के बारे में आपको अगर पढ़ना है तो आप जो है Transmission Electron Microscope का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिलहाल एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है difference between SEM and TEM, तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, सब कुछ मैंने आपको अभी पढ़ा दिया है। यहाँ पे ये चीज़ आप अच्छे से इसको लिख के याद कर लीजिएगा और एग्जाम में एज it is इसको बना दीजिएगा या लिख दीजिएगा जब आपसे पूछा जाए सेम और टेम के बीच का डिफरेंस, ठीक है। सबसे पहले आप देखिए क्या लिखा है, इलेक्ट्रॉन स्ट्रीम, जो इलेक्ट्रॉन इस्तेमाल किया जा रहा है वो किस तरह का होता है। सेम में फाइन और फोकस्ड बीम का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि Transmission Electron Microscope में ब्रॉड बीम का इस्तेमाल किया जाता है। इमेज टेकन टोपोग्राफिकल सरफेस, मतलब सेम जो होता है वो केवल सतह की फोटो आपको देता है, जबकि टेम जो होता है वो आपको इंटरनल स्ट्रक्चर, अंदरूनी बनावट कैसा है किसी सैंपल का, उसके बारे में बताता है। रेजोल्यूशन की बात कर लेते हैं तो जो हमारा सेम है इसका रेजोल्यूशन कम है, मगर जो हमारा टेम है इसका रेजोल्यूशन बहुत ज़्यादा है।
मैग्निफिकेशन की बात कर लेते हैं तो सेम का 20 लाख गुना अधिक, लाइट माइक्रोस्कोप के कंपैरिजन में देखा जाए तो 20 लाख गुना अधिक किसी भी चीज़ को यह जूम कर सकता है या मैग्नीफाई कर सकता है। जबकि टेम की बात करें लाइट माइक्रोस्कोप के कंपैरिजन में तो 50 लाख गुना अधिक जूम कर सकता है किसी भी एक सैंपल को। इमेज डायमेंशन की बात करते हैं तो सेम हमको थ्री डी मॉडल देता है हमारे सैंपल का, जबकि टेम हमको टू डी मॉडल देता है हमारे सैंपल का। सैंपल के थिकनेस की बात करते हैं तो जो सेम है इसमें चाहे मोटा सैंपल हो चाहे पतला सैंपल हो, चूंकि हमको बस केवल और केवल सतह के बारे में ही जानना है तो यहाँ सैंपल कोई उतना उतना मैटर नहीं कर रहा है। मगर जब हम टेम की बात करते हैं तो इसमें बहुत ही पतला सैंपल हमको लेना पड़ता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन इस सैंपल से होते हुए पास करके बाहर जाता है, ठीक है। पेनेट्रेट सैंपल, क्या हमारे सेम में जो इलेक्ट्रॉन है वो हमारे सैंपल को पेनेट्रेट कर रहा है? नहीं। मगर Transmission Electron Microscope में हमारे सैंपल को उसका जो ब्रॉड, ब्रॉड बीम इलेक्ट्रॉन था उस सैंपल को वो पेनेट्रेट कर रहा था। Sample preparation, less preparation required. SEM में आपको थोड़ा बहुत प्रिपरेशन चाहिए अपने सैंपल का, मगर टेम में आपको बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन करना पड़ता है अपने सैंपल का। कॉस्ट की बात कर लेते हैं तो सेम जो है वो सस्ता है, टेम जो है वो महंगा है। स्पीड की बात कर लेते हैं तो सेम बहुत तेज है। अब तेज क्यों है भैया, तुम जाओ सतह छू के भाग जाओ वापस तो तुम तेज रहोगे ही। और टेम की बात कर लेते हैं तो ये अंदर घुसता है, इंटरनल, इंटरनल स्ट्रक्चर से मेलजोल बढ़ाता है, उनसे समय लगाता है, इस वजह से ये क्या है, स्लोअर है। और ऑपरेशन की बात कर लेते हैं तो सेम को आप आसानी से चला सकते हैं, मगर टेम को आप आसानी से चला नहीं सकते हैं, आपको स्पेशल ट्रेनिंग चाहिए होता है टेम को चलाने के लिए। और ये हो गया सेम और टेम के बीच का डिफरेंस खत्म। आप इसको एज इट इज़ अपने एग्जाम कॉपी पे लिख देना, नंबर बहुत ज़्यादा अच्छा उठेंगे। अगर आप डॉक्टर, फार्मासिस्ट, नर्स या कोई भी एक ऐसे व्यक्ति हैं जो मेडिकल फील्ड से बिलोंग करते हैं तो बात मानो मेरा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलना और हाँ वीडियो को लाइक कर देना। फिलहाल के लिए इतना ही, बाय बाय।